आजकल की हेक्टिक जिंदीगी में हर किसी को स्ट्रेस है और इसी स्ट्रेस के चलते लोग कब डिप्रेशन की चपेट में आ जाते हैं उन्हें खुद ही नहीं पता चलता इस डिप्रेशन और एंग्जाइटी से बाहर आने का एक मात्र रास्ता है मेडिकेशन डॉक्टर की कंसर्ट से ली गई दिवाईयां ही आपको डिप्रेशन से बाहर निकाल सकती है पर एक नई स्टडी के मताबक डिप्रेशन का इलाज करने के लिए दवाईयों के कंपैरिजन में एक और चीज काफी फाइदर मन साबित हो रही है जी हां हेलो और वेल्कम यू ओल दिस इस मिक्रितिका डिप्रेशन आज कल की ऐसी बिमारी है जो हर दूसरे इंसान में देखने को मिलती है खासकर कोविट पीरियट के बाद से तो लोगों में स्ट्रेस एंग्जाइटी अकेला पन अपनों को खोने का डर जैसी चीज़े आम हो कई बारी लोग इसको जादा सीरिस नहीं लेते जो बाद में जाकर घातक बन जाती है मूट खराब होना दुखी होना अकेले बैठे रहना तो इसके कॉमन सिम्टम्स में से एक है अगर आप समय रहते इसका इलाज नहीं करवाते हैं तो बाद में ये इतना जादा गंबीर ह हो जाता है कि इससे हमारी बॉटी पर भी असर देखने को मिलता है जिसको ठीक करने के लिए डॉक्टर मेडिकेशन की सलाह दीते हैं पर क्या आप जानते हैं कि एक नए स्टडी में इस बात का खुलासा हुआ है कि न सिर्फ मेडिकेशन बलकि अगर आप दिन में कम से कम 30 मि होर्मोंस जैसे सेरोटेनन और डोपामाइन रिलीज होता है दोड़ने से शरीर में कोट्री सोल लेवल कम होता है जिससे स्ट्रेस बढ़ता है जब आप स्ट्रेस में रहते हैं तो यह होर्मोन को ज्यादा ही रिलीज होते हैं जिससे जब आप रणिंग करेंगे तो हैपी हो पनेंगे और इसी से आपका स्ट्रेस लेवल भी कम होगा तहलना जोगिंग करना और दोड़ना ये तीनों एक्ससाइज कई तरह से फायदमत होते हैं अगर आप रेगुलर रॉनिंग करते हैं तो आपको नीन भी अच्छी आती है साथी रेगुलर रॉनिंग से आपका मूड भी अच्छा रहता है शरीर में बनने वाले हॉर्मोन जैसे एड्रोफिन ग्लूटामीट डूपामाइन सरोटिनन ये सबी चीजें दिमाग में आने वाले नेगेटिव खयालों को भी रूखती हैं नियमित रूप से दोड़ने पर आप खुद को मेंटली फिट रख पाते ह इससे वजन कम होता है जिससे आपकी परस्टनालटी भी बहतर निखरती है आपके अंदर से ये नेगेटिव थौट्स खत्म होने लगते हैं और स्ट्रेस डिप्रेशन से छटकारा मिलता है उमीद है आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और भी ऐसे वीडि हमारी साथ नमस्कार